उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के सामुदायिक रेडियो Hello Haldwani 91.2 एफएम में मैं डॉक्टर पूजा भट्ट आपका स्वागत करती हूँ। साथियों, आज है हथकरघा दिवस। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो हथकरघा उत्पाद है, हमारे देश के एक समृद्ध विरासत का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है और इनका भारत में एक बहुत ही लंबा इतिहास है, क्योंकि हथकरघा रिलेटेड जो चीज़ें हैं, उनको बहुत टाइम से हमारे देश में बुनकरों द्वारा बुना जा रहा है। पहले के समय में जब कपड़े बनाने के लिए मशीनरी उपलब्ध नहीं थी, तब उपभोक्ता हथकरघा परिधान ही पहनते थे एवं अपनी घरेलू ज़रूरतों के लिए भी हथकरघा का ही उपयोग किया करते थे। इसके अलावा सभी उपभोक्ता हैंडमेड सामग्री ही बनाया करते थे एवं उन्हीं का उपयोग किया करते थे। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि तकनीकी विकास ने अब एक रफ्तार पकड़ ली है, जिसके कारण बाजार विभिन्न कपड़ों से भर गया है और ये इस प्रकार के कपड़े हैं जो बहुत ही आकर्षक होते हैं और सभी जो उपभोक्ता हैं उनकी ज़रूरतों को बहुत ही कम कीमतों पे पूरा करते हैं। तो इसलिए जो आजकल के जो उपभोक्ता हैं, इन मिल से बने हुए कपड़ों की ओर आकर्षित हो रहे हैं और इन्हें खरीदने के लिए वे विवश हो रहे हैं। और इसी कारण हथकरघा उत्पादों, मुख्य रूप से हथकरघा साज सज्जा और हैंडमेड चीज़ों की मांग धीरे धीरे कम हो रही है। आज हम बात करेंगे कि इस मांग में गिरावट क्यों आ रही है और क्या वो रणनीतियाँ हो सकती हैं जिनसे हम उपभोक्ताओं को संतुष्ट कर सकें एवं हथकरघा उत्पादों की मांग में सुधार किया जा सके। साथियों, आप जानते हैं कि भारत के जो अधिकांश राज्य हैं अपने हथकरघा उत्पादों के लिए प्रसिद्ध हैं। हर स्टेट का एक अलग ही हैंडलूम सेक्टर होता है, जहाँ की वो अपने डिज़ाइन और टेक्निकों के लिए वो फेमस होता है और हर उत्पाद की अपनी एक विविधता होती है। लेकिन जो हथकरघा उद्योग है वो एक छोटे पैमाने का उद्योग है और जो बुनकर इस कार्य को करते हैं वो समाज के एक कमज़ोर वर्ग से आते हैं और वो हमेशा से ही केवल बुनाई की गतिविधि पर ही निर्भर हैं। तो इसलिए जो बुनकर हैं उनकी आय का एकमात्र साधन और स्रोत बुनाई ही होता है, क्योंकि वो लोग अन्य कोई दूसरा काम नहीं जानते हैं। लेकिन हाल के वर्षों में समस्या यह देखी जा रही है कि भारत के कई राज्यों में हथकरघा बुनाई में काफ़ी गिरावट आ गई है। इससे जो हथकरघा क्षेत्र है इसको तो भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है, साथ ही जो इस कार्य में संलग्न बुनकर हैं उनकी भी स्थिति काफ़ी दयनीय हो चुकी है। चलिए अब हम बात करते हैं कि क्यों इस क्षेत्र में इतनी गिरावट आ रही है। देखिए, वैसे तो हम सभी जानते हैं कि जो हथकरघा उत्पाद हैं इससे उपभोक्ताओं को कई लाभ होते हैं, लेकिन फिर भी इनकी मांग में लगातार गिरावट आती जा रही है।
इसका एक सबसे मूल कारण जो मैं समझती हूँ पश्चिमीकरण है, क्योंकि आजकल सभी लोग पश्चिमीकरण से बहुत ज़्यादा प्रभावित हो गए हैं। लोगों का जो शैक्षिक स्तर है वो भी काफ़ी बढ़ गया है और ऐसे में जो हमारा जो करंट कस्टमर है वो ऐसे उत्पाद खरीदने का प्रयास कर रहा है जो अभी की जो हमारी सामाजिक स्थिति है उसको दर्शाता हो। उन्हें लगता है कि जो फैशन ट्रेंड चल रहा है हम उसे ही अपनाएं। तो ऐसे में जो भोक्ता है हमारे पारंपरिक रीति रिवाजों के बारे में कम सोच रहे हैं, इसीलिए उनके द्वारा जो हथकरघा वाले उत्पाद हैं उनको खरीदा ही नहीं जा रहा है। और इसके अलावा दूसरा कारण ये है, जो हमारा करंट कस्टमर है वो है हमारी युवा पीढ़ी, क्योंकि युवा पीढ़ी ही हमारे उपभोक्ताओं का एक मुख्य आधार बनाती है और उस युवा पीढ़ी को हथकरघा उद्योग के विषय में पता ही नहीं है। ना उन्हें इस उद्योग के विषय में पता है, ना ही उससे बनने वाले उत्पादों के विषय में उन्हें कोई जानकारी है, क्योंकि वो बिल्कुल जागरूक ही नहीं है इस दिशा में। तो इसलिए वो हथकरघा उत्पादों के प्रति उनकी कोई पसंद ही नहीं है। इसलिए फ़िलहाल हमें ये चाहिए कि किस प्रकार हम जो यंग जनरेशन है उनकी इस उत्पाद में कैसे उनकी रुचि बढ़ाई जाए। अगला एक कारण जो हम आ, कह सकते हैं वो है ग्लोबलाइजेशन। इस टाइम पे जितने भी जो डिज़ाइनर्स हैं वो पहले से ही क्या करते हैं कि फैशन फोरकास्टिंग करते हैं, कि पहले से ही बता देते हैं कि भविष्य में ये फैशन आएगा, भविष्य यानी आने वाले चार छः महीने, साल भर, इस प्रकार से वो इतने टाइम पहले बताते हैं कि इस प्रकार का कपड़ा, इस प्रकार के डिज़ाइंस और इस प्रकार के जो कट हैं वो निकट भविष्य में पहने जाएंगे और पसंद किए जाएंगे। तो लोग उन्हीं चीज़ों के पीछे भागने लगते हैं, क्योंकि उन चीज़ों में एक नवीनतम डिज़ाइन और नवीन विचार होता है और वो एकदम से जो जनरेशन है, खासकर यंग जनरेशन, उसमें एकदम से लोकप्रिय हो जाते हैं। लेकिन जो हमारा हैंडलूम सेक्टर है, यहाँ पर जो नवीनतम रुझान है इनमें थोड़ी कमी देखी गई है और इसलिए जो उपभोक्ता है इन रुझानों से वो अवगत ही नहीं हो पा रहे हैं। हालांकि जो मिल्ड क्षेत्र ही इन प्रवृत्तियों को अपना रहा है, हथकरघा क्षेत्र की जो क्षमता है इसमें भी कमी देखी जा रही है। जो इससे क्या हो रहा है कि जो बुनकर हैं उपभोक्ताओं की अपेक्षा पर खरे नहीं उतर पा रहे हैं। तो ये एक मुख्य कारण नज़र आता है कि इस वजह से भी जो हमारा हैंडलूम सेक्टर है वो पिछड़ता जा रहा है। कुछ जो हमारे रिसर्चेज हैं वो ये कहती हैं कि हालांकि लाभ तो कई हैं हथकरघा उत्पादों के, लेकिन जो उनके गुण हैं उनसे जो हमारा करंट कस्टमर है वो बिल्कुल ही अनभिज्ञ है। वो डिफ्रेंशिएट ही नहीं कर पाते हैं कि हथकरघा उत्पाद और जो सामान्य उत्पाद है उनमें क्या अंतर है, क्योंकि वो इनको उसी श्रेणी में रखता है जिनको वो सामान्य जो उत्पाद है उस श्रेणी में रखता है। तो इस वजह से वो उसके लाभों से बिल्कुल भी अवगत नहीं है। तो इस कारण वो इन उत्पादों को खरीदने में भी अपनी कोई इच्छा नहीं जाहिर करते हैं। और एक कारण मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी जो है कि जो हमारे बुनकर हैं उनको भी जो नवीनतम डिज़ाइन है, उनके विषय में कोई भी जानकारी नहीं है। इसलिए क्या होता है कि जो उनके हैंडलूम्स हैं, वो काफ़ी पुराने हो चुके हैं। पुराने हैंडलूम्स पे वो पुराने ही स्ट्रक्चर तैयार करे जा रहे हैं और जो उनका जो करंट फैशन ट्रेंड्स है, उनसे उनका कोई भी लेना देना नहीं है। तो इस वजह से क्या होता है कि जो कपड़ा है वो बनता है हमारे पुराने हैंडलूम से बनता है, जिसकी उत्पादकता भी कम होती है, परंतु जो कपड़े की कीमत होती है वो अधिक हो जाती है। और जो हमारा एंड प्रोडक्ट होता है, जो उत्पाद का जो प्रोफ़ाइल होता है, उसमें कोई भी बदलाव नहीं आता है। तो इस वजह से भी जो हैंडलूम सेक्टर है, उससे बने हुए उत्पाद जो भी हैं, उनमें एकदम से उनकी मांग में गिरावट आ रही है। अगला रीज़न क्या होता है कि इस क्षेत्र में जो वैल्यू एडिशन है, वो बहुत ही कम देखा जा रहा है। नव विचारों की कमी है इससे बने हुए चीज़ों में और जो उद्यमशीलता विकसित करने के जो अवसर हैं, वो भी इस सेक्टर को काफ़ी कम मिल रहे हैं। इसलिए जो उपभोक्ता की डिज़ाइन प्राथमिकताओं और बुनकरों द्वारा उत्पादित डिज़ाइनों के बीच हमेशा ही एक अंतर बन रहा है, जो कि हथकरघा की मांग को कम कर रहा है। अब हम बात करेंगे कि जो बाज़ार में उपलब्ध जो हथकरघा उत्पाद हैं, उनकी जो डिज़ाइनिंग है और जो उनकी जो फिनिशिंग है, वो हमारे जो कस्टमर्स हैं, उनको एग्जैक्टली समझ में नहीं आ पा रही है। उनको नहीं पता चल रहा है कि जो हथकरघा वाले उत्पाद होते हैं, वो रॉ फिनिश्ड होते हैं। वो हमें उतने फिनिशिंग उनमें नहीं मिलती है, जो हमें एक रेडीमेड और मिल द्वारा उत्पादित कपड़े में मिलती है। तो हमें उनको ये समझाना होगा कि किस प्रकार हैंडमेड कपड़ा और जो मशीनों से बना हुआ कपड़ा है, उसमें और उसकी फिनिशिंग में अंतर होता है। पर इन सब चीज़ों का जो फ़र्क है, वो पड़ रहा है डिस्ट्रीब्यूशन पे। तो इस तरह से जो डिस्ट्रीब्यूशन की टेक्निक है, उसमें भी खराबी आने की वजह से जो हथकरघा उत्पाद है, वो कस्टमर तक नहीं पहुँच पा रहे हैं, ना ही उनकी एक बहुत ही अच्छी मांग उत्पन्न हो पा रही है। और एक रीज़न आप ये समझ सकते हैं, जो हथकरघा उद्योग है, उसमें दो प्रकार के कपड़े बनाए जा रहे हैं। एक तो जैसा मैंने आपको बताया कि बिल्कुल जो ट्रेडिशनल कपड़े हैं और जिनकी कीमत काफ़ी कम होती है, इस प्रकार से कपड़े बनते हैं। उनकी कीमत भी कम है, उनमें डिज़ाइनिंग भी कम है और उसमें किसी प्रकार का नवाचार आपको देखने को नहीं मिलता है। तो ये जो कपड़े खरीदते हैं या इस प्रकार का जो उत्पाद है, वो हमारे जो निम्न वर्ग के लोग होते हैं, निम्न आय वर्ग के लोग, वो खरीदते हैं, ठीक है? और एक इसमें जो एक प्रकार के जो उत्पाद बनते हैं, जो उच्च और विशिष्ट होते हैं, जिसमें डिज़ाइनर साड़ियाँ और डिज़ाइनर चीज़ें आती हैं, जिनको बड़े बड़े डिज़ाइनर्स बनाते हैं। तो इनको खरीदने वाला जो कस्टमर है, वो भी काफ़ी एक एलीट ग्रुप है सोसाइटी का। तो इन सब के बीच में जो हमारा मध्यम आय वर्ग है, वो कहीं पीछे रह गया है।
और जो मेन कस्टमर है हमारा, वो मध्यम वर्गीय आय का ही है। तो इस प्रकार का उत्पाद नहीं बन पा रहे हैं जिन्हें मध्यम वर्ग का जो व्यक्ति है वो भी खरीद सके। क्योंकि जब आप एक बहुत ही विशिष्ट रूप से कपड़ा तैयार कर रहे हैं तो उसकी कीमत भी अधिक होती है और उसका रखरखाव भी थोड़ा मुश्किल होता है। तो इस चीज़ को अचीव करने में जो हमारा मध्यम वर्ग है वो उतना सक्षम नहीं है। तो इसलिए ये अत्यंत आवश्यक है कि इस सेक्टर के जो उत्पाद हैं उनके लिए मध्यम वर्गों का आकर्षण अति आवश्यक है। ये तो हमने जाना कि क्यों हमारा जो हथकरघा निर्मित उत्पाद है उनकी मांग में क्यों कमी आ रही है। अब हम बात करते हैं कि क्या वो रणनीतियाँ हो सकती हैं कि जिनके द्वारा हम अपने जो उपभोक्ताएँ हैं उनको संतुष्टि दे सकें और जो हथकरघा उत्पाद हैं उनकी मांग में सुधार हो सके। तो इसके लिए जो मेन है वो ये है कि आप ये जानें कि क्या इंटेंशन है खरीद के पीछे हमारे उपभोक्ताओं का। हम किस प्रकार उनके हमें उपभोक्ताओं के व्यवहार को समझना होगा, उसकी एक डीप स्टडी करनी होगी और ये जानना होगा कि उनके खरीद के पीछे उनके क्या इरादा हो सकता है, वो क्यों हमारे जो हैंडमेड प्रोडक्ट है उनको वो क्यों खरीदें। तो इसके लिए एक डीप स्टडी की ज़रूरत है जिनसे समझ में आ सके कि उपभोक्ता एग्जैक्टली क्या चाहता है। क्योंकि जब हम उपभोक्ता के व्यवहार और उनके जो बाइंग बिहेवियर है उसको हम समझ पाएँगे तो हो सकता है उसी के अकॉर्डिंग हम प्रोडक्ट डेवलप करेंगे और इससे जो उत्पाद है उनकी प्रोडक्शन बढ़ेगी, प्रोडक्शन बढ़ेगा तो उनकी बिक्री भी बढ़ेगी। और जैसा कि हम जानते हैं कि औद्योगिक क्रांति से तकनीकी परिवर्तनों के कारण हथकरघा उद्योग में काफ़ी गिरावट आई, लेकिन हथकरघा उत्पादों के प्रति उपभोक्ताओं की प्राथमिकता के कारण ही अभी भी जो हथकरघा उद्योग है वो जीवित है। क्योंकि अभी भी समाज में ऐसे कुछ लोग हैं जो इन चीज़ों के प्रति अपनी इच्छा रखते हैं खरीदने की और उनके लिए ये प्रायोरिटी है इस टाइप के प्रोडक्ट को खरीदना। तो उस वजह से हमारा जो हथकरघा उद्योग है अभी भी जीवित है। तो हमें चाहिए कि हम चीज़ों में एक नयापन लाएं। उसके लिए क्या-क्या टेक्निक हो सकती है, जैसा है प्रचार और विज्ञापन। अपने प्रोडक्ट्स का, हैंडलूम का और हैंडमेड चीज़ों का हमें प्रचार प्रसार करना होगा। तरह-तरह के विज्ञापन के द्वारा इन चीज़ों को हमें लोगों के समक्ष रखना होगा ताकि लोग इनसे अवगत हो पाएँ, क्योंकि जब लोग इस बारे में जानेंगे तभी वो इसके प्रति आकर्षित होंगे और खरीद को बढ़ावा देंगे। दूसरा है उपलब्धता और पहुंच। हमको ये भी सुनिश्चित करना होगा कि किस प्रकार हम बनी हुई चीज़ों को अपने कस्टमर तक पहुंचा सकें। तो ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है कि उनको चीज़ उपलब्ध कराना और उपलब्ध कराना वो भी एक रीज़नेबल रेट में। बहुत ज़्यादा महंगी वस्तुओं को, जैसा मैंने पहले बताया कि जो मध्यम वर्ग का जो उपभोक्ता है वो नहीं खरीद पाएगा, तो इसलिए हमको चाहिए कि एक उनको मॉडरेट रेट में हैंडमेड प्रोडक्ट उपलब्ध कराए जाएं। इसके अलावा अपने हम जो हथकरघा उत्पाद हैं, उनके लिए आउटलेट या फिर प्रदर्शनियों की संख्या में वृद्धि करनी होगी, जिसके द्वारा कि लोग ज़्यादा एक्सपोज होंगे इन चीज़ों के प्रति। इसके अतिरिक्त डिज़ाइनरों को चाहिए कि नए नए डिज़ाइन विकसित करें। लोगों में जागरूकता पैदा होगी और इससे जो लोग हैं वो इन चीज़ों के प्रति अपनी इच्छाएँ एक्सप्रेस करेंगे और चीज़ों को लेने के लिए आगे आएँगे। इसके अतिरिक्त ये भी ज़रूरी है कि हमने जो बने हुए प्रोडक्ट हैं, इन्हें ब्रांड इंडिया के साथ जोड़ना। हालाँकि हमारी सरकार इस क्षेत्र में काफ़ी कार्य कर रही है, लेकिन फिर भी अभी इस क्षेत्र में आगे और आगे बढ़ने की हमें आवश्यकता है। अगला है हमें, जैसा हम जानते हैं कि कीमतें बहुत ज़्यादा हैं तो कीमतों में कमी करनी होगी और उपलब्धता में वृद्धि एवं गुणवत्ता और रंग स्थायित्व में भी सुधार करना होगा हमको। इससे क्या होगा कि जो हमारे जो प्रोडक्ट हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा लोग ले सकेंगे। हमें जो बुनकर हैं, बुनकरों की स्थिति पे भी खास ध्यान देना होगा। उनके लिए मैत्रीपूर्ण सेवाएँ, उनके स्थायित्व में सुधार के लिए भी नीतियाँ बननी आवश्यक हैं। और जो हमारे बुनकर हैं, उनको एक उचित बुनियादी ढांचा मिलना चाहिए, ताकि वो अपनी जो कला है, उसको अच्छे से इन प्रोडक्ट्स में दिखा सकें। अगला क्या है, जितने भी जो हमारी जो मार्केट सिस्टम है, इसमें से जो मीडियोकर्स हैं, बिचौलियों को हटाना तो इनको हटाकर भी जो हमारे हथकरघा उत्पाद हैं, उनकी मांग में बढ़ोतरी की जा सकती है। इन सभी के अतिरिक्त एक जो इम्पोर्टेंट जो हिस्सा है इन चीज़ों को बढ़ावा देने का, वो ये है कि जो हमारे जो आज के युग के जो डिज़ाइनर्स हैं, उनको सामने आना होगा। क्योंकि कई बार ऐसा देखा गया है कि जो आजकल के नवीन डिज़ाइनर्स हैं, वो कितनी बार जो हथकरघा वाली जो चीज़ें हैं, उनकी अनदेखी हो रही है उनके द्वारा। तो उनको चाहिए कि इस परंपरा को आगे बढ़ाने में अपना सहयोग दें और उन्हें फैशनेबल और ट्रेंडी उत्पादों के बारे में अपने विचार प्रदान करके और बुनकरों को भी उनको प्रोत्साहित करना होगा और प्रोत्साहन के साथ साथ उन्हें मदद भी करनी होगी कि वो इन डिज़ाइंस को किस प्रकार से बना पाएँ और ताकि जो हमारे हथकरघा वाले उत्पाद हैं, वो उपभोक्ताओं तक पहुँच पाएँ। इसके अलावा हम ये कह सकते हैं कि जो कारीगर हैं हमारे, जो बुनकर हैं, उनको अपनी ताकत और प्रतिभा के बारे में और ज़्यादा जागरूक होना पड़ेगा। उन्हें कपड़े की बनावट, सौंदर्य डिज़ाइन और जो नवीन प्रौद्योगिकियाँ जितनी भी आ रही हैं, उन सब के विषय में पता लगाना होगा और अपना कौशल को विकसित करना होगा। जिससे क्या होगा, जो हमारे हैंडमेड प्रोडक्ट हैं या जो हैंडलूम प्रोडक्ट्स हैं, उनकी डिज़ाइनिंग और जो बुनाई है काफ़ी अच्छी हो पाएगी। और जो हमारा जो हैंडलूम सेक्टर है, वो सिर्फ़ स्थानीय नहीं, वैश्विक जो उपभोक्ताएँ हैं, उनके लिए भी एक आ, अच्छा मंच तैयार कर पाएँगे हम। इसके लिए जो कपड़ा उद्योग है, आप देखते हैं कि बहुत ही इसमें रुझान बहुत तेज़ी से बदलते हैं। उपभोक्ता हमेशा ही नए, उन्नत और आकर्षक डिज़ाइनों की मांग कर रहा है। इसलिए जो प्लानिंग से लेकर उत्पादन और जो डिस्ट्रीब्यूशन तक की जो पूरी प्रोसेस है, उसमें भी सुधार करने की आवश्यक है। तो इसलिए ऐसा होना चाहिए कि जो फैशन के रुझान है, बाज़ार के आकार और उपभोक्ता प्राथमिकता पर उपलब्ध जानकारी पर आधारित होनी चाहिए ताकि हथकरघा उत्पादों की मांग बढ़ सके। और इसके अतिरिक्त जो भौगोलिक संकेत हैं, उन पर भी जो नीति है वो बिल्कुल स्पष्ट होनी चाहिए। हथकरघा उत्पादों के लिए भौगोलिक स्थिति से बुनकरों को लाभ होगा, क्योंकि इस संकेत वाले उत्पाद उपभोक्ताओं को गुणवत्ता का आश्वासन देंगे और उन्हें आत्मविश्वास भी देंगे। हालाँकि जो हमारी सरकार है, इस विषय में काफ़ी लाभकारी योजनाएँ चला रही हैं, लेकिन फिर भी जो हैंडलूम बुनकरों की स्थिति अभी भी दयनीय बनी हुई है। तो हमें ये चाहिए कि हम अपनी चीज़ों के लिए, जो हमारे देश में निर्मित चीज़ें हैं, उनके लिए हम जागृत होएँ और उन्हीं को खरीदने के लिए प्रयत्नशील भी होएँ और जो भी आपका उसमें योगदान हो सके वो आप दें। और हमें चाहिए कि हम अपने सोच को विदेशी से स्वदेशी में कन्वर्ट करें और औरों को भी इस दिशा में शिक्षित करें। इसी के साथ मैं अपने इस व्याख्यान को विराम देती हूँ। आशा करती हूँ कि यह आपको उपयोगी लगा हो। धन्यवाद।